दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे pcr के विषय में। pcr क्या होता है आज हम इस वीडियो में जानेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो pcr होता है इसका जो फुल फॉर्म होता है यानी कि इसका जो पूरा नाम होता है वो होता है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया। दोस्तों अब जानेंगे इसकी खोज किसने की थी। दोस्तों इसकी खोज सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में कैरी मुलिस ने किया था। कैरी मुलिस ने दोस्तों pcr की खोज की थी उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। अब जानेंगे pcr होता क्या है। gene प्रतियों के निर्माण के लिए एक स्वचालित तथा कम समय लेने वाली क्रिया pcr कहलाती है। दोस्तों ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा gene प्रतियां, gene प्रतियां दोस्तों यानी कि gene clone, यानी कि एक gene की तरह दूसरा gene बनने के जो प्रोसेस होता है उसे हम pcr के नाम से जानते हैं। यानी कि जैसे कि यह एक gene हो गया और इसी की तरह ये दूसरा gene बनाने का जो मेथड होता है उसे ही कहते हैं pcr. अब जानते हैं pcr द्वारा डीएनए की अनेकों प्रतियां तैयार की जाती है। दोस्तों जैसे कि मैंने पहले ही बताया, जो pcr होता है इसके जरिए एक gene से अनेक gene बनते हैं उसी की तरह। यह अभिक्रिया उच्च ताप पर संपन्न होती है। इस तकनीक में डीएनए रेप्लिकेशन को बार बार दोहराया जाता है। दोस्तों डीएनए रेप्लिकेशन डीएनए रेप्लिकेशन वह होता है जिसके द्वारा डीएनए जो होता है रेप्लिकेट कर कर अपने ही जैसा दूसरा डीएनए बनाता है, उसे हम डीएनए रेप्लिकेशन कहते हैं। इस तकनीक में डीएनए रेप्लिकेशन के प्रोसेस को बार बार दोहराया जाता है। यह विधि तीन चरण में संपन्न होती है। दोस्तों जो pcr का प्रोसेस है वह तीन चरण यानी कि तीन स्टेप में संपन्न होता है। पहला चरण है, पहले चरण में डबल स्टैंडर्ड डीएनए को सिंगल स्टैंड डीएनए में बदला जाता है। दोस्तों जो डीएनए होता है वह डबल स्टैंडर्ड होता है, जिसके कारण वह मोर स्टेबल होता है यानी कि ज़्यादा स्थायी होता है। दोस्तों जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए है वह पहले चरण में सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए में बदल जाता है और दूसरे चरण में इन पर पॉलीमर लगाए जाते हैं जो अनुकूल तापमान मिलने पर वृद्धि करते हैं। दोस्तों जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है वह सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए में बदलता है और उसके बाद दूसरे चरण में इन दोनों स्टैंडर्ड पर पॉलीमर लगाए जाते हैं, तो यानी कि उसके एक सिरे पर और दूसरे सिरे पर जो है पॉलीमर लगाए जाते हैं और वही पॉलीमर जो होते हैं अनुकूल तापमान मिलने पर वृद्धि करते हैं। जो तीसरा चरण होता है दोस्तों वह है डबल स्टैंडर्ड डीएनए प्राप्त हो जाता है और तीसरे चरण और लास्ट स्टेप में डबल स्टैंडर्ड डीएनए प्राप्त हो जाता है। पहले जो होता है double standard D N A single stranded D N A में कन्वर्ट होता है। उसके बाद जो सिंगल स्ट्रैंडेड डी एन ए होता है उसके दोनों सिरों पर पॉलीमर लगाए जाते हैं और जो पॉलीमर होते हैं यह अनुकूल तापमान मिलने पर वृद्धि करते हैं। उसके बाद तीसरे स्टेप में डबल स्ट्रैंडेड डी एन ए प्राप्त हो जाता है। जब यह तीनों चरण बार बार दोहराया जाता है तो gene की अनेकों प्रतियां प्राप्त होती है। जैसे कि मैंने ही पहले बताया, डी एन ए रेप्लिकेशन को बार बार दोहराया जाता है। यह था इतना पूरा डी एन ए रेप्लिकेशन, और इन प्रोसेस के बाद डी एन ए रेप्लिकेशन संपन्न होता है और हमें gene की अनेकों प्रतियां प्राप्त हो जाती हैं। gene की अनेकों प्रतियां प्राप्त हो जाती है तीनों चरण के कंप्लीट होने के बाद। यह था दोस्तों P C R technique, P C R process, P C R method, इसे इतने नाम से जानते हैं। मैं आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।